हेलो दोस्तों आपका एक बार फिर्ट से स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल सेल्टीच आलवेज में तो आज के इस वीडियो में हम कुछ ऐसे बेसिक फंक्शन देखने वाले जो कॉमनली यूज होते हैं टेक्स के उपर मैं नमबर्स के लिए भी कुछ ऐसे फॉर्मलेस ल काम करते हैं तो कमेंट करके जरूर बताईएगा और चैनल पर बने रहीएगा तो ठीक है वीडियो स्टाट करने से पहले एक बार बता दूं कि आप मेरे चैनल को लाइक शेप सब्सक्राब जरूर करिए ताकि ऐसे ही वीडियो आपको हर बार मिलते रहें तो चलिए बढ़ जब से पहले एक नाव और टूडे का जो फंक्शन है यह आप लोगों को शायद ही पता हो बहुत से लोगों को पता भी होता है बहुत से ओको नहीं तो नाव का फंक्शन क्या करता है कि आपको करन्ट डेट और टाइमिंग चाहिए वो भी आटोमेटिक अपडेट होती रह जाएगा ठीक है फिर उसके बाद आता है टुडे टुडे का फंक्शन में क्या होता है कि आपको डेट तो सेम मिल जाएगी बड़ टाइम नहीं मिलेगा सिर्फ यह डेट शो करता है और यह डेली अपडेट होता रहीगा ऐसा नहीं कि आपने आज ले लिया तो कल यह आज क टुडे राकेट ओपन लेखेट क्लोश एंटर तो देखें आपपडेट आचुका है अभी देखने वाले हैं कि लेन्पंक्शन क्या घरता है यह आपने जो टेक्स वाजु में लिखा है मैंने लिखकर लिख के रगा है आप यहां भी कहीं भी लिख सकते हैं किसी और टेक्स पे भी यूज़ कर सकते हैं तो मैंने जो टेक्स बाजू में लिखा है उसमें कितने alphabets with space है वो आपको count करके बताएगा तो देखते हैं कैसे equal to length bracket open select text bracket close करके enter करें देखें यहाँ पर बता तो इस तरह से आपके कितने character with space है वो आपको count करके देदेता है अगर आपने बाइचांस बीच में अगर एक space और डाल दिया है लाश में जैसे कि मैं यहाँ पर बढ़ा देता हूं space और एंटर करता हूं तो वह उन space को भी count कर लेगा बट आपको लगी करके मेरा alphabet कम है मेरे टेक्स्ट कम है तो यह इतना ज्यादा क्यों लिखा रहा था आपको यह ध्यान देना होगा कि आपने बीच में space तो नहीं रखा है यह तो वह उसको भी count कर लेता है अब आ जाते हैं left function के उपर left क्या करेगा कि आप equal to left bracket open टेक्स्ट को सेलेक्ट करेंगे कॉमा आप left side के कितने character देखना चाहते हैं वह आपको यहाँ पर लिखना होगा for example मैं लिख देता हूँ five bracket close enter देखिए left के पांच character आपको यहाँ पर शोहर है chamber जो भी है chamber का चेंब दिखता है सेम ऐसे ही आप यह राइट का देखते हैं equal to right bracket open select text कॉमा मुझे राइट के कुछ seven characters देखने है bracket close enter तो देखिए पिन को जो दिखा रहा है वह आ चुका है तो इससरा सब देख सकते हैं आप बोलेंगे तो छे ही character है आपने साथ लिगा था विकॉस उससे पहले space है वह भी count ह हो चुका है अभी देखते हैं कि मिड फंक्शन क्या करता है मिड फंक्शन आपको बीच में से आप जो टेक्स देखना चाहिए लेफ्ट और राइट में आपने देख लिया कि एक बार लेट से देख सकते हैं अगर मिडल में से कोई sentence कोई character देखना है तो आप कैसे देखें हैं कि वह character आपको देखें for example मैं डालता हूँ four digits four numbers के character से start होगा कॉमा और आगे तक कितने character आपको दिखने चाहिए मैं लिख देता हूँ मुझे सिर्फ दो ही दिखने चाहिए आगे तक four numbers से start हो यानि के 20 से start हो और आगे तक मुझे suppose 3 देखने है bracket close enter तो देखिए MUM3 हो ग तक लिए formula के तरफ find find का function क्या करता है कि अभी तो आपने देखा कि left में right में mid में कितने आपको देखने बट अगर आप यह जानना चाहते हैं कि यहाँ पर जो a है या i है वो कितने नंबर की position पर है ठीक है अभी तक आपने देखा कि इन में हम position wise alphabet यहाँ पर ले आते हैं ब 3, b, a, 4 और a, 5 and then i यानिके six number की position पर आई है और आप देखना चाहते हैं तो find का formula यूश कीजिए जैसे के आप यहाँ type करते हैं equal to find bracket open आपको क्या find करना है वो text आपको double quotes में लिखना होगा double quotes close comma कौन से text में से find करना है उस पर click करिए और bracket close करके enter कीगे तो देखे यह capital i हो गया है मेरा इसलिए यहाँ पर दिखाने रहा है त्यूंकि हमारे पास capital में i है नहीं कोई अगर मैं इसको small में करता हूं small i लिख देता हूं और enter करता हूं तो बताएगा कि आपका ही जो i है वो six number की position पर है आप कुछ और भी लिख सकते हैं formula पर double click किये जैसे कि मैं यहाँ पर लिख देता हूं मेरे को small m देखना है मेरे एंटर किया तो small m बतारा third number की position पर है ठीक है तो आप इस तरह से बीच में से कोई भी sentence word के बीच में से कोई अलफाबेटिया character देखना तो आप देख सकते हैं अभी आ जाते हैं अपर lower proper की तरफ यह तीनों कि हम बोलते हैं स्मॉल लेटर और प्रॉपर का मतलब होता है capital each word ठीक है तो आप यहां पर किस तरह इनका यूज कर सकते हैं अब हम वह देखते हैं तो आप यह समझ गए होंगे कि capital लेटर मतलब जो हम पूरा अपर केस यानिके पूरे capital लेटर में टाइप करते हैं फर इक्जामपल जैसे कि आप देख रहे होंगे यहां पर अपर है मैं अगर capital में लिखूंगा यानिके capital अगर पूरा स्मॉल में लिखा रहेगा तो लोवर हो जाएगा तो देखते हैं कि function किसी भी alphabet को कैसे करता है अपर लोवर यह प्रापर में है तो पहला function है equal to अपर ब्रैकेट ओपन select text ब्रैकेट क्लोज करके आप इंटर कर दीजिए यह देखें यहां पर चेंबूर लिखा था करना है तो आप लोवर का function यूज कर सकते हैं equal to lower bracket open करेंगे select text ब्रैकेट क्लोज एंटर देखें यह capital लेटर था इसको function ने small letter में convert कर दिया अब ऐसे ही आगे देखते हैं proper function क्या करता है यह देखें यहां पर proper function के लिए देखें capital small sub mix करके लिखा हुआ है बीच में space वगेरा भी जादा है तो देखते हैं proper क्या करेंगा equal to proper bracket open select text bracket close करके enter करेंगे देखें मेरे बाद double आ रहे चेंबूर का ओओ मैं यह पार हटा देता हूं example यह देखें इसने alphabet को एकदाम सही कर दिया है बट जो बीच में space है उसको नहीं प्रॉपर का काम जा होता है कि आपके alphabet small letter में हो capital letter में हो या mix letter में वह capital इसको convert कर देगा जैसे के चेंबूर में C capital मुंबई में M capital और pin code में कोई capital नहीं सब नंबर है तो यहाँ पर जो space है वो ठीक नहीं होता है प्रॉपर बोलता है मेरा काम alphabet को ठीक करना है space का तुम जानो बागे तुम्हारे काम जाने तो हम space के space को ठीक करने के लिए लेते हैं trim का function देखें trim कैसे काम करता है equal to trim bracket open select text bracket close enter यह देखें यहाँ पर भी एक और extra है तो trim क्या करता है आपके पास जो भी unnecessary space होते हैं उनको कम करके by default one space में convert कर देता है समझें तो अभी trim बोलेगा मेरा काम space ठीक करना था मैंने space ठीक कर दिया है बागी का तुम जानो तो अगर हमें दोनों भी चीज़े एक के टाइम पे एक के साथ पूरा alphabet को ठीक करना है तो हम trim और proper को साथ में भी यूज़ कर सकते हैं चलिए देखते हैं कैसे साथ में यूज़ करते हैं equal to trim bracket open proper bracket open टेक्स को सेलेक्ट करेंगे दो बार bracket close करेंगे बिकास हमने दो function यूज़ किये हैं और enter यह देखें यार फिर से इदर से एक और आद चलो हटा देखें तो यह देखिए आप यहां पर देख सकते हैं कि यह alphabet किस स्टाइल में हैं और यहां पर कैसे दिख रहा है तो यह alphabet को एकदा ठीक करता है और यह दखेंगे आप बोले में डिस्टेंस है दो अलफाबेट के बीच में डिस्टेंस है तो बाइडिफॉल एक इसमें पर छोड़ देता है ओके बढ़ते हैं अगले फॉर्मले की चलब कॉन क्या करता है आपके पास अगर अलग-अलग सेल में कोई डेटा है वर्ड्स हैं यह आप जैसे देख सकते ह अगरे वर्ड्स नेम लिखना पड़ता है तो उन तीनों को कमबाइन करने के लिए भी कॉन के डिने यूज होता है का अच्छा एक फॉमला आच चुका है जिसको टेक्स जॉन बोलते हैं जो ऑफिस तरी सिक्स्टीफाइब में होता है फिलाल हमारे पाफिस तरी सिक्स्टी पहला टेक्स्ट ले लेंगे कॉमा दूसरा टेक्स्ट कॉमा तीसरा टेक्स्ट ट्राकेट क्लोज एंटर यह तीनों कमबाइन तो हो गए बट प्राब्लम क्या है प्राब्लम यह है कि बीच में एक भी बार स्पेश नहीं आया इस तरह से अगर कोई सेंटेंस यह वर जॉन होता है तो वो ठीक नहीं है ना तो इसको जोइन करने का एक दूसरा तरीका भी है अब वो भी देखते हैं इक्वल टू ओन केटिनेड ब्राकेट ओपन करेंगे पहला टेक्स सेलेक्ट करने के बाद कॉमा जब आप देते हो तो डबल कोड्स में आप स्पेस टाइप करके डबल कोड्स क्लोज कर देए यानि कि डबल कोड्स जो भी लिखो गया वह आपको दो अलफा बेट के बीच में शो ले लेगा जैसे कि मैंने यहां पे स्पेस लिया है ढूमा दूसरा टेक्स सेरेक्स करते हैं थे कॉमा अभी एक्जाम पर के लिखे में यहां डबल कोड्स में स्लैश ले ले लेता हूं डबल कोड्स गलोज कोमा और आपको तीसरा टेक्स सेलेक करके दिखाता हूँ private close enter यह देखें पहले जगा पर मैंने space लिया था वो space show कर रहा है दूसरी जगा पर मैंने slash लिया तो वो slash show कर रहा है तो याद रखिए आप double quotes के बीच में जो भी चीज़ रखेंगे text, alphabet, symbols या space वो आपको दो alphabet या sorry, दो words के बीच में show करेगा ओके तो यह हो गया था concatenate का function जो multiple cells के words को combine करने के लिए होता है या join करने के लिए होता है वैसे ही and symbol का भी हम use कर सकते हैं वह उसके लिए आपको को formula नहीं रिखना है directly equal first text and second text and third text enter देखिए हो गया join लेकिन ये भी सही नहीं है चुकि हमें बीच में space चाहिए तो आपको वही करना पड़ेगा जो हमने concatenate के बीच में किया था तो उसके लिए इसको मैं delete करता हूँ equal first text टिक है तो इसके बाद हम क्या करेंगे यहाँ पर end का symbol डालेंगे double quotes में space लिखेंगे double quotes close फिर से एंड लिखेंगे और next text को select करेंगे फिर से अगर आपको आगे चाहिए तो वह पिस से एंड double quotes space double quotes फिर यहाँ पर end का symbol then last text को select कर लेंगे इंटर देखें इस तरह सा आगे बहुत एजी formula है बहुत ही काम की चीज़ें आप ज़रूर ट्राय करिएगा और इसका दूसरा पार्ट में जल्दी लेके आऊंगा ताकि कुछ और basic function आपको से खने को मिल जाए जो आपके काम बहुत ही आ सकते हैं तो अगर आप channel पर नए थे आपको वीडियो अच्छा लगा रहा हो तो जरूर लाइक शेयर सब्स्राइब करिएगा और नहीं नहीं पहुतिने कि टो भी लाइक शेयर सब्सक्राइब करिएगा तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में बाएं कि अब बंचेम कि अब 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 ID